Hello friends, welcome to you my education channel RAUSHAN ENGLISH CLASSES। आइए आज आप लोग को एक मैसेज के बारे में हम बताते हैं जो कि हर स्टूडेंट्स के पास गया है। हर स्टूडेंट्स मतलब जो भी पॉलिटेक्निक या आईटीआई के लिए जो फॉर्म भरे थे उनका एग्ज़ाम हुआ, लेकिन किसी वजह से उनका एडमिशन नहीं हो पाया था गवर्नमेंट जॉब में, तो वैसे स्टूडेंट्स के पास एक मैसेज गया है। आज हर कैंडिडेट के पास गया होगा, शायद आपके पास भी आया होगा। वह मैसेज मैं आपको एक बार पढ़ करके बताता हूँ। मैसेज था, dear candidate you are selected in dot dot. यहाँ पे जो डॉट डॉट हम बोल रहे हैं, यहाँ पे एक स्कूल का नाम दिया हुआ होगा। On the merit of D C E C E P E 2020, the last date to take admission is बाईस चार दो हज़ार इक्कीस, ordered by B C E C E B. नीचे एक कॉन्टेक्ट नंबर दिया हुआ होगा। तो देखिए आखिर ये मैसेज का राज क्या है, कहीं आपके पास भी तो नहीं गया है, कहीं आपको भी तो नहीं फंसाया जा रहा है इस मैसेज के थ्रू। तो ध्यान दीजिएगा, जितने भी स्टूडेंट्स को एडमिशन नहीं हो पाया है तो यह मैसेज वही स्टूडेंट्स के पास जा रहा है, अदर स्टूडेंट्स के पास नहीं जा रहा है, जो कि पॉलिटेक्निक एग्जाम दिए थे और उनका एडमिशन गवर्नमेंट जॉब में नहीं हो पा रहा है। तो एक मैसेज उनके मोबाइल पर भेजा जा रहा है इस तरह से लिख करके, और इस मैसेज में मतलब ढेर वैसे स्टूडेंट्स हैं जो मतलब खुश हो जा रहे हैं कि चलिए मेरा सेलेक्टेड हो गया है एडमिशन के लिए, मैं इंट्रेंस एग्ज़ाम पास कर गया हूँ और मेरा सेलेक्टेड हो गया है। तो कुछ कुछ मतलब खुश भी हो गए हैं, है ना, लेकिन फिर भी ये मैसेज के बारे में उनको सही तरह से अभी पता नहीं है। तो आइए मैं उस मैसेज को बारे में आपको बताता हूँ कि आखिर वो मैसेज के पीछे राज क्या है, आखिर वो मैसेज आखिर अब क्यों भेजा जा रहा है। देखिए, अगर वह मैसेज जो है गवर्नमेंट जॉब्स, गवर्नमेंट कॉलेज से आती तो गवर्नमेंट कॉलेज में देखिए जितने भी सीट थे गवर्नमेंट कॉलेज का वो सब फुल हो चुका है। तो अब इतना समय होने के बाद एक मैसेज आया, आ, आ रहा है कि dear candidate you are selected in. अब बताइए यहाँ पे लिखा ही गया है इस तरह से कि स्टूडेंट्स को पढ़ करके लगा कि मेरा जो है मतलब पॉलिटेक्निक में या आईटीआई में सेलेक्ट हो गया है। तो देखिए यह एक सब प्राइवेट कॉलेज का जाल है, जाल रचा हुआ है। देखिए क्या है, प्राइवेट कॉलेज को स्टेट से आपका नंबर प्राप्त हो चुका है और उस नंबर से आपको मैसेज किया जा रहा है। देखिए, प्राइवेट कॉलेज में सीट बहुत सारे अवेलेबल हैं और वो वे जो है किसी तरह से सोच रहे हैं कि मैं अपने सीट को फुल कर लूँ। चाहे तो आप उस कॉन्टैक्ट नंबर पर बात भी कर सकते हैं, उस कॉन्टैक्ट नंबर पर आप बात कीजिएगा तो आपको सिर्फ यही बताया जाएगा कि आपको सिर्फ रजिस्ट्रेशन चार्ज लगेंगे। रजिस्ट्रेशन चार्ज जो भी आपको बताया जाएगा, पाँच हज़ार या दस हज़ार या जितने भी लगेगा, वो आपको कॉलर बताएगा कि आपको सिर्फ रजिस्ट्रेशन चार्ज लगेगा, बाकी एडमिशन जो है में जितना भी खर्च आएगा वह सब आपको स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के जरिए होगा। तो देखिए, कहने का मतलब है, और वो अपने कॉलेज के बारे में बताएंगे कि ये जो कॉलेज है वह सेमी गवर्नमेंट है। तो देखिए, ये सब उनकी रचा रचाया जाल है, वो गवर्नमेंट कॉलेज नहीं होती है और वह जो है एक प्राइवेट कॉलेज है। और उस प्राइवेट कॉलेज के झांसे में आप ना आए, आप मेहनत करें, मेहनत करके या अगले बार आप पॉलिटेक्निक का एग्ज़ाम दें, उसमें आप निकालिए। प्राइवेट कॉलेज के चक्कर में मत पड़िए। प्राइवेट कॉलेज में आपको पहले आपको एक मैसेज के थ्रू आपको अट्रैक्शन करेगा, उसको आप फंसाएगा, उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन चार्ज लेगा, उसके बाद आपको कहेगा कि टोटल जो खर्च होगा वह स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड से ही आपको पे होगा। तो देखिए, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड से अगर वह पैसा लेता है तो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड में जो पैसा जितने भी निकलता है तो वह पैसा आपको ही कहीं ना कहीं भरना पड़ता है। तो इसीलिए आप वैसे मैसेज को इग्नोर करें। और देखिए, अगर वह इस तरह से कहने का मतलब है कि वो अपने सीट को अगर फुल नहीं करेंगे तो उनका लॉस है। तो उन्होंने एक नया जरिया बनाया कि मैं जितने भी जो जिनका एडमिशन नहीं हो पाया था, मैं उन स्टूडेंट्स का नंबर लेकर के उनके पास मैसेज करूं। और मैसेज करूं तो देखिए, लिखने का तरीका यू आर सेलेक्टेड इन, और वहाँ पे कॉलेज का नाम दिया गया है ना, ताकि आपको भी पढ़ करके एक खुशी हो और आपके अंदर भी एक लगे कि नहीं मैं भी सेलेक्ट होगा हो गया हूँ। तो वास्तविक में यह प्राइवेट कॉलेज है। प्राइवेट कॉलेज में पहले आपसे रजिस्ट्रेशन चार्ज लेगा, रजिस्ट्रेशन चार्ज लेने के बाद फिर आपको स्टूडेंट क्रेडिट खुलेगा। स्टूडेंट क्रेडिट से आपको मतलब बहुत सारे स्कीम लगा करके वो पैसा लेंगे, मतलब बहुत सारे खर्च में डाल देंगे, फिर बाद में आपको पछताना पड़ेगा। तो इसलिए आज मैं ये मैसेज का रिप्लाई मैं अपने चैनल के माध्यम से दे रहा हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट्स आज इस मैसेज को मेरे मोबाइल पर स्क्रीनशॉट भेजा, फिर मैसेज किया, फिर कॉल के ज़रिए पूछा कि हाँ सर मेरे पास ऐसा ऐसा मैसेज आ रहा है, आखिर इसका मतलब क्या है। तो देखिए, मैं कि मतलब बहुत सारे स्टूडेंट्स को फ़ोन पर तो जवाब नहीं दे सकूँगा तो मैं एक अपने चैनल के माध्यम से आप सबको बता देता हूँ कि आप इस मैसेज को इग्नोर करें। ये सब मैसेज जो है प्राइवेट स्कूल का है और प्राइवेट स्कूल आपको फंसाना चाहती है और आप फंस जाएँगे तो फिर आपको जो है पैसा लूटेगी, ठीक है? तो आप मेहनत करें और अगली बार से एग्ज़ाम का तैयारी करें और अगली बार आप अपना गवर्नमेंट जॉब में नामांकन हासिल करें। Best of luck, thank you.